तकनीकी शिक्षा व जनजातीय विकास मंत्री रामलाल मारकंडा ने लाहौल स्पीति जिला के लाहौल मंडल में 12 करोड़ 21 लाख रुपए की तीन बड़ी परियोजनाओं की आधारशिला रखी। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि इन योजनाओं को पूरा होने से वारपा पंचायत के क्रॉसिंग, वारी, रांगवे, कारिंग और लोट गाँव के लोगों की करीब सत्तावन हेक्टेयर भूमि को सिंचाई की सुविधा मिलेगी। मारकंडा ने बताया कि चंद्रा भागा नदी से क्रॉसिंग वारी उठाऊ सिंचाई योजना पर दो सौ सत्तासी लाख चालीस हजार और चंद्रभागा नदी से रांगवे कौरिंग उठाऊ सिंचाई योजना पर दो सौ सत्तानवे लाख बहत्तर हजार रुपए व्यय किए जाएँगे। उन्होंने कहा कि हर खेत तक सिंचाई सुविधा पहुँचाने के लिए व्यापक स्तर पर कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं।
तब पिछले लगभग एक दशक से जो जलवायु में परिवर्तन आया, उससे कारण जो है सर्दियों में जहाँ जहाँ पर लाहौल में 10 से 15 फीट बर्फ पड़ती थी, वो सिकुड़ के जो है दो या चार फीट पहुँच गया है। इस कारण जो है हमारे जितने भी सोर्सेज थे सारे ड्राई हो चुके हैं। हमारे झरने, हमारे दूसरे चश्मे थे, सब खत्म हो चुके हैं। इस कारण जो है लाहौल स्पीति का खेती हमारे पास एक ही माध्यम है, खेती बाड़ी का एक ही एग्रीकल्चर हमारे पास माध्यम है। इसलिए जो है जो आवश्यकता पड़ गया है, नहीं तो लोगों को पलायन करना पड़ सकता है। इसलिए मैंने सोचा कि हमें कोई दूसरा सोर्स है नहीं, नदी से ही पानी उठा के जो है लोगों को सिंचाई का साधन दे सकते हैं, पीने का साधन दे सकते हैं। इस बार हमने शुरुआत पहली बार शुरुआत किया है कि लाहौल स्पीति के अंदर जो है ये जो नदी बह रहा है, चंद्रभागा चनाब है, यहाँ से हर गाँव के लिए जिस जहाँ जहाँ संभव हो सकता है, जहाँ पर हमारे विभाग के लोग आईपीएच विभाग ने सर्वे किया है, सर्वे के अनुसार मैं प्रयास कर रहा हूँ कि हर गाँव के अंदर जो है लिफ्ट इरिगेशन पानी पहुँचाया जाए, ताकि हमारे लाहौल स्पीति का जो एक ही खेती बाड़ी हमारा व्यवसाय है उसको जो है हम लोगों तक उसको सफल बना सके, लोगों को प्रदान कर सके, ऐसा मैं प्रयास कर रहा हूँ।